मैंने सोचा क्यों ना आज choco bar को उन चीजों से बनाया जाए जो हम सबके ही घर पे होती है, ताकि आपका भी जब भी मन करे तो आप इसे फटाफट से घर पे बना पाओ। और आप इसे बिना ice cream मोल्ड के कैसे बना सकते हो ये भी मैं बताऊंगी, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। सबसे पहले 100 ग्राम चॉकलेट को मेल्ट करेंगे। तो उसके लिए एक कढ़ाई में एकदम गर्म पानी ले लेंगे और इसमें चॉकलेट का बोल रख देंगे और इसे कंटिन्यू चलाते हुए अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। और आपके पास डार्क या मिल्क चॉकलेट जो भी हो आप वो यूज कर सकते हो। और जब कभी आपको चॉकलेट मेल्ट करना हो तो उसे कम से कम आधे घंटे पहले फ्रिज से बाहर निकाल दीजिए, फिर छोटा छोटा कट करके मेल्ट कीजिए। उससे क्या होगा ना, चॉकलेट एकदम आसानी से तुरंत मेल्ट हो जाएगी। और अब आपके पास जो भी ice cream मोल्ड हो आप वो ले लीजिए। और अगर आपके पास ice cream मोल्ड नहीं है तो आप ऐसा कोई सा भी पेपर या प्लास्टिक का ग्लास या जिसमें हम पानी पीते हैं ना, उस ग्लास में भी आप इस ice cream को बना सकते हो। और अगर आपको ice cream मोल्ड खरीदना हो तो मैं लिंक कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से खरीद भी सकते हो। अब जो हमने चॉकलेट मेल्ट किया था उसे मोल्ड में अच्छे से चारों तरफ स्प्रेड करेंगे और जितना भी एक्स्ट्रा चॉकलेट होगा ना उसे निकाल लेंगे। और ये देखिए चॉकलेट का लेयर थोड़ा मोटा रखी हूँ मैं, ताकि ये खाने में और भी ज्यादा मजेदार और चॉकलेटी लगे। अब बस इसे 5 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि चॉकलेट अच्छे से ड्राई हो जाए। और अब एक पैकेट ओरियो बिस्किट ले लेंगे। वजन से देखिए तो ये 120 ग्राम बिस्किट है। और अगर आपके पास ओरियो बिस्किट नहीं है तो आप अपनी पसंद का कोई और भी चॉकलेट बिस्किट यूज कर सकते हो। फिर 1/4 कप चीनी और 2 कप यानी 400 ml मलाई वाला दूध ऐड करेंगे और दूध रूम टेम्परेचर पे हो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब बस इन सबको अच्छे से पीस लेंगे। और ये देखिए बिस्किट के क्रीम और मलाईदार दूध की वजह से इसका भी टेक्सचर एकदम क्रीमी है। और अब चॉकलेट भी अच्छे से सेट हो गया है तो इसमें मिक्सचर को ट्रांसफर कर लेंगे। और अगर आपको बहुत ही आसानी से सिर्फ 3-4 चीजों से ही बिना क्रीम और कंडेंस मिल्क के मैंगो, चॉकलेट और वनीला ice cream भी घर पे बनाना हो तो रेसिपी लिंक कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप जरूर से चेक कीजिए और अब घर पे ही मजेदार ice cream बना के एंजॉय कीजिए। अब बस ice cream को 8 से 10 घंटे के लिए फ्रीजर में सेट होने के लिए रख देंगे। और अगर आपके पास ice cream मोल्ड नहीं है तो आपके पास जो भी ग्लास हो ना आप वो ले लीजिए। सेम प्रोसेस से हम इसमें ice cream जमाएंगे, बस आप इसको फॉइल से ऊपर से कवर कीजिएगा और थोड़ा सा कट करके सेंटर में ice cream स्टिक रख दीजिएगा और बस इसे फ्रीजर में सेट होने के लिए रख दीजिएगा। और एक बार क्या हुआ ना, जल्दी जल्दी ice cream निकालने के चक्कर में ice cream स्टिक तो मेरे हाथ में आ गई बट ice cream अंदर ही रह गई। <laughs> तो आप भी हड़बड़ी मत कीजिएगा, नहीं तो गड़बड़ी हो जाएगी। तो इसलिए मोल्ड को कुछ सेकंड्स के लिए पानी में रखिएगा और फिर ice cream निकालिएगा। अब बस आप एंजॉय करो और खूब शेयर करो ताकि बाकी लोग भी बनाएं और मजे से खाएं।